बहुत विवाद बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है पूरे देश में, पूरे देश में विवाद बहुत गरमाया हुआ है, लेकिन हमारे गुजरात की संस्कृति है।
का तो पुराना नाता है।
बाबा सबसे पहला सवाल, केम छो, मजामा छो?
બધું સારું છે, તમે કેમ છો બધું?
ગુજરાતમાં હવે પરિસ્થિતિ થાળે પડી છે, પણ एक सवाल जो हम आपसे जानना चाहते हैं कि म्यूक जो कोरोना है उसके केसेस काफ़ी हद तक कम हो चुके हैं गुजरात में, लेकिन म्यूकोरमाइसिस जो है वो बहुत ज़्यादा पनप रहा है गुजरात में, उसकी दहशत शायद देश के और हिस्सों से सबसे ज़्यादा है।
जी।
क्या योग में उसके लिए कोई ऐसी, ऐसा योग है जिससे कि उसकी संभावना कम की जा सके, क्योंकि उसका इलाज भी कोरोना के मुकाबले बहुत महंगा है?
આમાં બાત બે, બે ત્રણ વાક્ય ગુજરાતીમાં બોલું છું. જે માણસની Immunity વીક થાય છે એને મ્યુકોરમાઇકોસિસ થાય છે, એને Black Fungus કહો કે વ્હાઇટ ફંગસ કહો કે યલો ફંગસ કહો.
બિલકુલ અમને ગમશે.
અને જે પ્રાણાયામ કરશે, જે ગળો તુલસીનો ઉકાળો પીશે, એની Immunity વધશે. આ હું એક સિમ્પલ એક્ઝામ્પલ આપું છું. જે લાકડી હોય ને, ગળેલી હોય, એના ઉપર ફંગસ લાગે तो कमजोर लकड़ी को फंगस लगती है, कोई भी बैक्टीरिया, कोई भी वायरस, किसी भी तरह की कोई चीज उसके ऊपर पनपती है। जो मजबूत लकड़ी होती है उसमें कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस, कोई फंगस, कोई दीमक नहीं लगती है। तो जो अपने आप को बलवान बनाने वाली विद्या है वो योग है, वो आयुर्वेद है, वो नेचुरोपैथी, वो स्वस्थ जीवन शैली। तो मैं सबसे कहूंगा सुबह उठ करके आंवला, एलोवेरा, गिलोय, तुलसी, नीम, आंवला, एलोवेरा, गलो, तुलसी અને नीम, એનો ઉકાળો પીવે, इनका काढ़ा बना करके पिए, ये बहुत जरूरी है। भस्त्रिका आराम आराम से करें, कपालभाति और अनुलोम विलोम करें, अणु तेल नाक में डालें। मैं एक सप्ताह के भीतर भीतर पूरे साइंटिफिक एविडेंस के साथ अणु तेल का भी क्या इफेक्ट होता है, क्या इंपैक्ट होता है, वो भी पूरा रिपोर्ट के साथ आपको बता दूंगा, क्योंकि हमारा सेलुलर ट्रायल से लेकर के एनिमल ट्रायल हमारा इसके ऊपर रिसर्च चल रहा है और जो बहुत सस्ता है। अब देखो ना, रेमडेसिविर जब कोरोना काल था तब 4000 से 40,000 का हो गया, हमने तो अपनी पांच सौ रुपए, पांच सौ पैंतालीस की दवाई 500 से नीचे कम कर दी। तो खैर ये बहुत प्रामाणिक रूप से मैं कह सकता हूं कि जो कर सकें वो जलनेति सूत्र नेति करें, होने के बाद तो नहीं कर सकते खैर, लेकिन नस्य जरूर लें, अणु तेल का, षडबिंदु तेल का, और ये गलो तुलसी जो मैंने आज बताया ये प्रयोग करेंगे तो म्यूकोरमाइकोसिस में लोगों की बहुत मदद होगी।
जी
राजीव भाई।
जी।
बाबा जी, एक, एक और सवाल कि इस दौर में, पिछले लॉकडाउन के इस दौर में ऑनलाइन योग की का प्रचलन बहुत ज़्यादा बढ़ा है।
जी राजीव,
योग आप पहले ये कहा जाता था कि जो प्रत्यक्ष सीखते हैं उसका आप योग में कुछ गड़बड़ी हो जाए तो आपको कुछ गलत आपके शरीर में कुछ और भी होने की संभावना रहती है।
फायदे से ज्यादा नुकसान हो जाता है।
क्या ऑनलाइन योग फायदेमंद है या नुकसानमंद है? क्या आप किस तरह से इसको देखते हैं? शू कैशो है ना विषय।
बाबा।
ऑनलाइन तो कंसल्टेशन दे रहे पांच पांच दस दस हजार का पैकेज लेके हमारे डॉक्टर भाई। और मैं कहता हूं देखो, कोई आदमी योग करेगा तो क्या करेगा? ऑनलाइन बताया कि भाई डीप ब्रीदिंग करो, अब उसने लेने छोड़ने के बजाय खाली छोड़ना शुरू कर दिया तो भस्त्रिका ना होके कपालभाति हो जाएगा। उसने अनुलोम विलोम बताया कि ऑल्टरनेटिव ब्रीदिंग करो, उसने इसी से लिया और इसी से छोड़ दिया तो चंद्रभेदी हो जाएगा, इससे लिया इसी से छोड़ दिया तो सूर्य भेदी हो जाएगा, रोक लिया तो नाड़ी शुद्धि हो जाएगा। इसलिए योग में कुछ बेसिक सावधानी दो तीन ही है। शीर्षासन सर्वांगासन नहीं करना चाहिए यदि हार्ट की प्रॉब्लम और जो है हृदय उच्च रक्तचाप है तो। कमर दर्द है आगे नहीं झुकना, हर्निया पीछे नहीं झुकना, बाकी आराम आराम से बिंदास होकर के योग करें, कोई डरने की जरूरत नहीं। ये अलग अलग तरह का डर, चाहे योग के नाम पर, चाहे पैथियों के नाम पर, चाहे बीमारियों के नाम पर, जितने लोग पूरी दुनिया में बीमारियों से मरते हैं उससे ज्यादा लोग बीमारियों के डर से, खौफ से मरते हैं। और गलत, देखो योग गलत करके कोई मरा मैंने कोई सुना नहीं, लेकिन जितने लोग दवा खा करके मरते हैं उससे ज्यादा लोग गलत प्रिस्क्रिप्शन से मरते हैं।
जी,
ये डेथ बाय प्रिस्क्रिप्शन एलोपैथी के डॉक्टरों के द्वारा लिखी हुई किताब है और डब्ल्यू एच ओ भी मानता है। अब बताओ, तो ये गलत प्रिस्क्रिप्शन नहीं होना चाहिए, योग में भी थोड़ी सावधानी रखनी चाहिए।
बा, बा, बाबा आप भी कोई मौका नहीं छोड़ते एल, एल, एलोपैथी को बताने के लिए आ, कि उसमें दम नहीं है ज्यादा, आप भी कोई मौका नहीं छोड़ते। अभी भी आपने योग में भी एक किताब दिखा दी। चलिए मैं अब
नहीं, ये तो एलोपैथी के डॉक्टरों ने बताया अमीश भाई, उनकी बात बता रहा हूं
जी मैं वही तो कह रहा हूं, मौका नहीं छोड़ते आप। मैं आप आपने किताब का जिक्र किया तो मैंने बोला आप भी कोई मौका नहीं छोड़ते। आशुतोष पाटिल का मैं रुख करता हूं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं न्यूज 18 लोकमत, हमारा जो मराठी चैनल है, बहुत जाना माना चैनल है, उसके संपादक।
ना।
सवाल पूछिए आशु भाई, आशुतोष।
जी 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 अमित जी। बाबा नमस्ते, जय।